हेलो वियोर्स माइनेम इस अवदिका शर्मा आपकी मैस ट्यूटर आज हम क्या करने जा रहे हैं आज हम ट्राइटीज जो की पीछ नंबर 13 पे है उसका कोशिय नंबर 1 करने जा रहे हैं जिसमें बताया था है कि बस बस की हमें स्पीड बताई है और उसकी जर्णी हमें बताई है और हमें टोटल दिस्टेंस निकालने हैं सबसे पहले फ्रॉप A to D अब देखिए कहां है A यहां पर A to D मतला बस A से लेकर के D तक पहुंसती है तो वो टोटल कित्य डिस्टेंस कवर करती है इसको निकालने के हम टीनो दिस्टेंस A to B है B to C, C to D इन टीनो डिस्टेंस को आपस में क्या करेंगे एड करेंगे तो टोटल डिस्टेंस के लिए क्ले करते हैं तो हम टीनो डिस्टेंस जो ही है उनको प्लस करेगी तो सबसे पहले क्या लिखेंगे 4,170 KM उसके बाद में B to C क्या है 3410 KM After that C to D क्या है 2160 अब क्या करेंगे? Yes, plus करेंगे 0, 0, 0 7 plus 1, 8 8 plus 6, 14 14 का 4 करी गई 1, 1 plus 1, 2 2 plus 4, 6 6 plus 1, 7 4 plus 3, 7 7 plus 2, 9 Then 8, 2 यहां से लेकी यहां तक की total distance जो बसनी कवर करी हो, कितनी हो जाएगी? 9,740 किलो मीटर जो क्या है? From D to G अब D से स्टार्ट हो करके G कहां यहां पर यहां तक पहुँचने में बसनी कितनी distance कवर करी? तो उसके हम क्या करेंगे? पहले D to E, जो क्या है? 8,140 E to F, 4,830 F to G, 2,550 क्या करेंगे? Yes, प्लस कर देंगे सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? 8,140 किलो मीटर उसके बाद में E to F क्या है? 4,830 किलो मीटर उसके बाद में F to G क्या है? 2,550 किलो मीटर अब क्या करना है? Yes, प्लस करना है Then 0, 0, 0 फिर 4 प्लस 3, 7 7 प्लस 5, 12 12 कर 2, करी गई 1 1 प्लस 1, 2 2 प्लस 8, 10 10 प्लस 5, 15 15 कर 5, करी गई 1 8 प्लस 1, 9 9 प्लस 4, 13 13 प्लस 2, 15 Then क्या है इसस? बताएंगे, रीद करके 15,520 किलो मीटर 15,520 किलो मीटर Next question Total distance covered by the bus If it starts from A And return back to A इसमें A से लेकर की पूरा वापस A तक आने में Total कितनी distance कवर करी? अब हमें पता है A to D कितनी है? 9,740 फिर इसमें हम आगे और प्लस कर देंगे G to A तो total हमें distance मिल जाएगी इसको रिकाले के लिए हम क्या करेंगे? सबसे पहले A to D जो कि हमें पता है 9,740 उसमें क्या प्लस करेंगे? D to G D to G कितनी है? 15,520 किलोमीटर उसकी बादे के G to A G to A कितनी है? 1,290 तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? 9,740 प्लस 15,520 प्लस 1,290 अब हम इन तीनों को क्या करेंगे? प्लस कर देंगे सबसे पहले क्या लिखेंगे? 9,740 उसके बाद में 15,520 उसके बाद में 1,290 ओके? अब हमें क्या करना है? प्लस दें 0,0 0,4 प्लस 2 6,6 प्लस 9 15,15 का 5 करी गई 1 7 प्लस 1 8,8 प्लस 5 13,13 प्लस 2 15,15 का 5 अगें करी गई 1 9 प्लस 1 10,10 प्लस 5 15,15 प्लस 1 16,16 का 6 करी गई 1 1 प्लस हुआ? तो क्या हुआ? 2 तो क्या बना नमबर? 26,550 It means A to A बस A से जर्णी स्टार्ट करती है और वापस सब 5 से घूंगी हुए A तक पहुशती है तो तो कित की दिस्टेंस कवर करेंगी? 26,550 किलो मीटर ओके बेटाओ? Next question Difference of distance from C to D and D to E It means C to D कर जो distance है वो and D to E कर जो distance है 1140 किलो मीटर इन दोनों distance का हमें क्या निकालना है? Difference निकालना है Difference निकालने के लिए हम क्या करेंगी? Subtraction 1140 किलो मीटर मैंसे क्या सब्ट्रेक्ट करना हमें? 2160 किलो मीटर 0 मैंस 0? 0 4 में से 6 मैंस हो सकता है नहीं 40 आवान से यहां रेमेनिक 0 रहेगा यहां पे नमबर क्या बन जाएगा? 14 14-6 8 and 0 यहां से बोरो लेगा then नमबर क्या बन जाएगा? 10 10-19 यहां रेमेनिक 7 रहा then 7-2 5 तो हमारा इच आणसर क्या आएगा? 5,980 किलो मीटर बीम C to D and D to E की डिस्टेंस का डिफ्रेंस क्या है? 5,980 किलो मीटर 6,1 secrets कर देखर। गचिंगा? 10商 कर देखर, बा Richards 9,980 किलो मीटर 10 किलो मीटर झाल झाल